जीवा के खंड PQ एक वृत्य की जीवा है और R वृत्य के अंदर PQ पर इस्थित एक बिंदू है तब यह कहा जाता है कि बिंदू R जीवा PQ को दो खंडो P R और RQ में अन्ता विभाजित करता है इसी प्रकार यदि S वृत्य के बाहर रेखा PQ पर इस्थित एक बिंदू हो तब यह कहा जाता है कि बिंदू S जीवा PQ को दो खंडो S P और S Q में बाहर विभाजित करता है इसपर्श रेखा और छेदक रेखा के बीच संबंध हमने वृत्य के बाहर बिंदू से खीची गई दो इसपर्श रेखाओं के बीच संबंध देखा है क्या वृत्य के बाहर बिंदू से खीची गई 6 दक रेखा तथा इसपर्श रेखा में कोई संबंध है प्रमे 13 कथन यदि PAB वृत्य की छेदक रेखा हो जो वृत्य को A और B पर प्रतिछेद करती है और PT एक स्पर्श रेखा खंड हो तो PA गुणित PB बराबर PT का वर्ग दिया है वृत्य की छेदक रेखा PAB जो वृत्य को A और B पर प्रतिछेद करती है और PT पर स्पर्श रेखा खंड है सिद्ध करना है हमें सिद्ध करना है PA गुणा PB बराबर PT की घात दो रचना AB पर लंब OL खींचिये O P O T और O A को मिलाईए उप पत्ती उपत्ती में हम जिसे हमें सिद्ध करना है PA गुणा PB बराबर PT की घात दो इसमें हम इसका बायां पक्ष लेंगे सबसे पहले बायां पक्ष लेंगे पर हमें प्राप्त होंगा PA गुणा PB चित्र पर देखते हैं हम PA को हम लिख सकते है PL कोश्टक में PL रिड AL PL में से कहीं हम AL को घटाएंगे तो हमें PA प्राप्त होंगा उसी तरह से गुणा PB PB रेखा खंड को हम तोड के लिख सकते हैं PL धन LB बराबर कोश्टक में पहले कोश्टक में PL रिड AL इसे समान लिखे दूसरे के कोश्टक में हम कोश्टक में PL धन LB के स्थान पे हम AL लिख सकते हैं क्यूंकि केंदर से जीवा पर डाला गया लम जीवा को स्वम दिवाजित करता है इसलिए OL जो है O जो है केंदर है विरित का और OL जो है जीवा AB पर लम डाला गया है इसलिए AL की लंबाई BL की लंबाई से बराबर होंगा तो LB के स्थान पे हम यहाँ पे AL ले लेंगे केंदर से जीवा पर डाला गया लम जीवा को दो बराबर भागों में स्वम दिवाजित करता है तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि चूंकि केंदर से जीवा पर डाला गया लम जीवा को स्वम दिवाजित करता है स्वम दिवाजित करता है इसलिए हमने LB के स्थान पे AL लिखा अब कहीं हम यहाँ पे कोश्टक में देखते है PL रिण AL दूसरे कोश्टक में PL धन AL यहाँ पे हम सरसमीका का सूत्र लगाएंगे A रिण B और A धन B क्योंकि हम जानते हैं कि A रिण B और A धन B बराबर A का वर्ग रिण B का वर्ग होता है इसलिए हम इसे सरसमीका का प्रयोग करके PL की घात दो रिण AL की घात दो लिख सकते हैं अब कहीं बराबर PL की घात दो रिण AL के स्थान पर हम पायथागोरस प्रमे का प्रयोग करेंगे त्रिभूज O—L—A में यहाँ पर त्रिभूज O—LA एक समकोंड त्रिभूज है जहाँ पायथागोरस प्रमे का प्रयोग करेंगे और यहाँ AL जो है वहाँ समकोंड त्रिभूज का अधार है तो अधार के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं विकार्ण का वर्ग विकार्ण है हमारे पास त्रिभूज में ओए तो विकार्ण का वर्ग रिन लंब का वर्ग और हमने यहाँ पे कुन सा प्रमे प्रयोग किया है पाई था गोरस प्रमे का प्रयोग कर हमने एल का वर्ग के स्थान पे ओए का वर्ग रिड ओएल का वर्ग लिखा है तो पाई था गोरस प्रमे से आगे देखते हैं अगले प्रिष्ण में प्राप्त किया था पाई था गोरस प्रमे से पी एल की घाथ दो रिन कोश्टक में ओ एकी घाथ दो रिन ओ एल की घाथ दो कोश्टक बन यह हमने पैथाकोरस प्रमे के प्रयोग से प्राप्त किया था बराबर P L की घात 2 रिण कुष्टक को जब हम यहाँ पे खोलेंगे तो खोलने के पस्चाद रिण को जब हम गुणा करेंगे O A के वर्ग से तो हमें प्राप्त होंगा रिण O A की घात 2 और रिण को जब हम रिण O L की घात 2 से गुणा करेंगे तो ये धन O L की घात 2 होंगा बराबर यहां पे हम P L की घात 2 और धन O L की घात 2 को एक साथ लेंगे और अंत में रिण O की घात O A की घात 2 को लिखेंगे यहां हमने त्रिभुज OPL में पाइथागुरस प्रमे का प्रयोग किया है पाइथागुरस प्रमे से प्रमे का प्रयोग करके हम P L की घाद दो धन O L की घाद 2 के स्थान पे O P का घाद 2 रखेंगे देखिए कहीं हम यहां पे चीतर में हम देखते है P L की घाद 2 जो यह समकूर्टि भुझ का अधार है और O L की घाद 2 जो है वहां लम का धार है इसके स्थान पर हम कर्ण का धार रखेंगे तो कर्ण का धार जो है मारा ओपी का वर्ग है रिन ओएकी घात दो बराबर ओपी की घात दो यहाँ पे हम देखते हैं कि ओए जो है वृत की त्रिज्जा है और साथ ही साथ ओटी भी वृत की एक ही वृत की त्रिज्जा है तो हम O A के स्थान पर दूसरी तरिज्जा वृत की तरिज्जा O T रख सकते हैं तो यहां पर हम इसके स्थान पर O T रखे O T की घाद दो क्योंकि हम जानते हैं कि O A बराबर O T एक ही वृत की दो तरिज्जा है बराबर अब हमारे पास है O P की घाद दो रिण O T की घाद दो पुना हम पाइथागोरस प्रमे का प्रयोग करेंगे यहां पर और अब देखते हैं कि O P की घाद जो दो है वो हमारा कर्ण है और O T जो है हमारा लम है तब हम कर्ण के वर्ग में से लम के वर्ग को घटाएंगे तो हमें अधार का वर्ग प्राप्त होंगा तो O P की घाद दो रिण O T की घाद दो के स्थान पे हम P T की घाद दो लिखे हैं और हमने इसका यह जो है पाइथागोरस प्रमे समकोर्ट त्रिभूज में लगाया है तो यहां पे पाइथा गोरस प्रमे से हमें प्राप्त हुआ है P T की घाद दो इसी लिए हमने जो शुरुआत में जो है चालू किया था प्रमे के लिए PA गुणा PB जो हमारा सिध करने का बायापक्ष था और अंत में हमें प्राप्त हुआ है P T की घाद दो इसी लिए हमें जो सिध करना था PA गुणा PB बराबर P T की घाद दो या इस तरह से इस प्रमे को हमने सिध किया कि PA गुणा PB बराबर P T की घाद दो या इस प्रमे का उपत्ती है करके देखें यदि किसी वृत्त की जिवाएं एक दूसरे को वृत्त की अंतरगत या बहिरगत प्रतिछेत करती हैं तो किसी एक जिवा के खंडों से बनने वाले आयत का शेत्रफल अर्थात PA गुणित PB बराबर PC गुणित PD